इस मौसम में स्वस्त रहने के लिए हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं बतला रहे हैं हमारे प्यारे बापुजी खान पान के अलावा वजरासन करना भी इस मौसम में अती हितकारी है इन दिनों में अद्रक, लसुन, निम्बू, फुदिना, हराधनिया, सोट, अजवाइन, मेथी, जीरा, हिंग, काली, मिरच, तुरई, खीरा, आदी, सूपाच्य भूजन करना चाहिए, वायू नाशक भूजन करना चाहिए इन दिनों में सुरज के किरन कम मिलने से जट्रा मंद रहती है, इसलिए इन दिनों में पिस्ता, बदाम, काजू, वो तला हुआ, भारी, खोड़, तेल, मिर्च, मसाला वाले पदार्तों का, मिठाईयां, तथा, आलू, आलू भी वायू करते हैं, रोग बढ़ाएंगे, और भी कुप अच्य हो जाएगी, मतर, राजमा, और हर की दाल, जलेबी, बिस्कूट, डबल रोठी, मैदे के चीजें बनी हुई, इटली, आदी, चावल की बनी हुई, किसी से दुश्मन ही हो तो ऐसी चीजें खिलाओ, वो बीमार बढ़ेगा, लेकिन ना खिलाओ, आप दीजें ना राइना हरी, उप्टन कशनान इटकारी रहे गा, तेल की मालिश इटकारी रहेगी, हलका व्यायाम, अगनीसार क्रियाम, ये हितकारी रहेगी, सुच्य और हलके मस्त्र पहने, ज्यादा कप्ड़े भारी ना पहने, देखो बदल गया सिजन तो, पहरवेश तो दिन में सोना, रात में जगना, इस सीजन में, और बारिश नइशनान करना, गिले कपड़े पहने रखना, अथ्वा सिलिंग पहने के नीचे सोना, हितकारी नहीं है. अपस्चिम के तरफ से एसी की हवा भी हितकारी नहीं है, अतिव्यायाम हितकारी नहीं है, इस सीजन में नदी में नाना भी हितकारी नहीं, बारिश की नदिया रजस्वला इस्त्री जैसे उन दिनों में अशुद मानी जाती है, उसके हाथ का भोजन अशुद माना जाता है, वर्षारुतु में स्वास्ते वर्धक चीजें, सौ ग्राम हरड काचूर, दस पंदरा ग्राम सेंदार नमक, मिलाकर दो डाई ग्राम रोज सुबह जल के साथ फाक ले, तो वायुट की तकलिफ ठीक रहती, अत्वा तो अपनी हरड रसायन, गोली एक दो सुबह चूस लिया, एक आदी शाम को चूस लिया, पेट की गड़वड आया, उसके पहले ही गड़वड भगाओ, अजीरन लगे, तो वही जलजीरा अत्वाहरल चूस के पानी अच्छी तरह से पीना चाहिए, तीन से पांच के बीच खुब पानी पीए, और पचीस मिनट के बाद, मत्रुम कर पानी निकल जाए, तो पेट साफ रहेगा, पाचन ठीक रहेगा, निम्बु का रास, गुन गुने पानी में थोड़ी सी शहए, खाली पेट, सब्ता में दो तीन दिल लें, तो हितकारी रहेगा, कुआर पठा कभी कभी लें, तो हितकारी रहेगा, और स्वांस बाहर छोड करके वजरासन में बैठें, और पेट को अंदर खींचे, मन में रम रम जपे, तो इससे अगनी प्रदीप रहेगा, कि मैं करता हूँ ऐसाब, पाचन ठीक रहने से सब ठीक हो जाता है, वजरासन में बैठके है, गुटनों के बल, बैठके है, मंत्र दिक्षा के समेश दिख करता है, सिखाते हम बजरासन, वजरासन बाहर दिखा शुएंग अनियाना पाउनियान मन में रम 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 जप्ते गए, ना भी आंदर खीचते गए, 25 से साब गर खिचते जाए, अतनी देर शुख के रचे से बिल फ्atenर भीणके ञायरान शुएप मन मेने काह पंके, सब रम